प्राइमर जो की मेकप का बहुत ही एक एसेंसियल पार्ट है तो प्राइमर आपको मार्केट में कई तरह के प्राइमर मिल जाते हैं आज मैं आपको दोट तरह की प्राइमर घर में बनाने का तरीका बताऊंगी, जो कि आप बहुत ही इजी तरीके से इसे घर में बना सकते हैं। अज मैं आप लोगों के साथ जो टॉपिक में बात करूंगी वह हैं प्राइमर क्या है prinuce को बता है है में कि में को यूज करने से पहले यानिकी फॉर्फटन लगाने से पहले अवन लोग प्राइमर का मुझ करते तो यह प्राइमर आप घर पे बहुत ही आशानी से घर पे बना सकते हैं और प्राइमर लगाने की कई सारी बेनिफुट्स है अगर आप मेकप करने से पहले प्राइमर लगाए तो फिर आपके स्कीन में मेकप बहुत अच्छे से इसका लुक आएगा और आपके जो पोर्स है वो भी क्लोज हो जाएगा तो इसे कैसे घर पे बनाए जा सकता है चलिए मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूगी और अगर आप नए है मेरी चानल पे तो मेरी चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दीए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नए वीडियो की नए आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों के पास बहुत सके सबसे पहले मैं बनाऊंगी ड्राइ स्कीन के लिए प्राइमर बहुत ही इजी तरीके से और कम समय में आप इसे बना सकते हैं यह आपकी मेकप को एक फ्लॉलेस और ग्लॉसी लुक देगा सबसे पहले मैंने यहापे ऐलोवेरा जेल लिया है दो चम्मच एलोवेरा जेल लिया है कोई भी अच्छी कमपनी का एलोवेरा जेल आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं फिर इसमें हाफ टीस्पून जो भी मॉस्चराइजर आप यूज करते हैं इसमें डाल दे और इसमें हाफ टीस्पून ग्लिसरिन एड़ कर देना है और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है इसे तब तक मिक्स करें जब तक इसका टेक्स्चर पूरा क्रीमी स्मूथ सना हो जाए अगर आप इसे विंटर में लगा रहे हैं तो इसमें एक से दो विटमिन ए की कैपसूल बहुत आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएंगे तो यह हमारा ड्राइ स्किन के लिए बन गया है प्राइमर ओली स्किन के लिए मैंने यापे दो चम्मच अलोवेरा जेल लिया है जिसमें आदा चम्मच रोजवाटर यानि की गुलाब जल डाल दिया है और हाफ टी स्पून कोकोनट ओयल इसमें डाल दिया है और इसे भी बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेना है यह बिल्कुल जेल की तरह बनेगा तो इसे भी मैंने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है और यह बनके बिल्कुल तैयार है और यह बिल्कुल इसमें देखिए स्टिकीनेस नहीं है मेरा स्कीन ड्राय टू नॉर्मल है तो मैं यहां पर ड्राय स्कीन वाला प्राइमर में जो मैंने बनाया था वो यहां पर लगा रही है सबसे पहले अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर ले फिर प्रायमर को इस तरह से मेकप करने से पहले एपलाई करे यह आपके मेकप को एक ग्लॉसी और स्मूध लूग देगा प्रायमर आपके ओपन पोर्स को क्लोज करता है और इसका बहुत सारे बेनिफिट्स है यह आपके स्कीन के अंदर नहीं जाने देता है और आपके स्कीन इस तरह से प्रोटेक्ट भी रहता है तो इसे आप जरूर ट्राइ करके देखे आप सभी को बहुत पसंद आएंगे तो मिलते हैं नहीं एक वीडियो के साथ तब तक के लिए अल्ला हपीज थैंक यू वीवर्स पर वाटिंग मैं चैनल